आए और एक प्रैक्टिकल प्रॉब्लम देखते हैं जिसमें अगेन थोड़ा सा बड़ा प्रॉब्लम, यानी बेसिक समझ में आ जाए तो थोड़ा सा मुश्किल क्वेश्चन भी देखना चाहिए। B a public limited company operates in manufacturing sector. The draft statements of financial position as on, देखिए इसमें उस सेक्टर में से तीन कंपनीज हैं, बी एक है, बाकी जी और आर भी है। उनके नॉन करंट एसेट्स, इसको हम प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट भी कह देते हैं, फिक्स एसेट्स भी कह देते हैं। Investment in G, investment in R, यहाँ एक नोट करें पॉइंट, जी में इन्वेस्टमेंट की है बी ने और जी जी में जी ने इन्वेस्टमेंट किया आर में, तो ज़ाहिर है अगर जी ने इन्वेस्टमेंट किया है तो उसकी बैलेंस शीट में ही आएगी। तो इसका मतलब ये हो गया कि बी और जी तो सब्सिडी और होल्डिंग है, लेकिन जब जी ने आर में कर दी इन्वेस्टमेंट तो आप कह सकते हैं अगर वो मोर देन फिफ्टी परसेंट है तो जी भी होल्डिंग बन जाएगी और आर फिर उसकी सब्सिडरी बन जाएगी। लेकिन क्योंकि बी होल्डिंग में है और जी उसकी सब्सिडरी है, इसलिए जी को अपने अलग से ग्रुप अकाउंट्स नहीं बनाने। अब बी बनाएगी जिसमें जी और आर दोनों शामिल हो जाएंगे। Current assets, total assets, share capital, retained earning, non current liabilities और फिर करंट लाइबिलिटीज़ भी हैं। नॉन करंट में आपके लोन्स वगैरह जो लॉन्ग टर्म लोन्स होते हैं, और total total equity and liability. Again देखें एक ही शीट में बैलेंस शीट पूरी तीनों कंपनीज की है। अब इसकी उसके एडजस्टमेंट्स में देखें, the following information is relevant to the preparation of group financial statements. On first January 2015, B purchase 80% of the equity share capital of G. यानी आप 80% के होल्डिंग आपके पास है तो आपका कंट्रोल आ गया। A public limited company company for cash consideration of 74 million. तो आपने गुडविल निकालनी होगी तो आपको कंसिडरेशन दे दी गई है। नोट कर लें कि तीसरा चौथा पॉइंट जो कंसोलिडेशन बहुत ज़रूरी होता है कि how much consideration you paid for और वो कैसे कैलकुलेट होती है, ये हमने क्वेश्चंस कर चुके हैं। तो कंसिडरेशन की फिगर जो है ना, that is important also. और इसने क्या कैश कंसिडरेशन, तो इसमें शेयर इशू नहीं किए, उसने कैश में ख़रीदे। When the retained earning was 35, ये प्री एक्विजिशन रिटेन अर्निंग, ये भी क्लियर है इसमें कि ये 35 है। तो आप आसानी से वर्कआउट कर सकते हैं कि जी इसमें आ, हमारा आ, जो इन्वेस्टमेंट्स है वो कितनी है और उसमें प्री एक्विजिशन प्रॉफिट और शेयर कैपिटल का हिस्सा जो है वो क्या है, तो बैलेंस जो है वो गुडविल निकाली जाएगी। On July 2015, C पर G purchase 70% equity share of R. अब देखिए जी ने 70% आर का ख़रीदा, तो इसका मतलब तो ये हो गया कि जी जो है वो आर की होल्डिंग बनती है, लेकिन जी इटसेल्फ अगर होल्डिंग है अपना बी की, तो फिर जी को अपने ग्रुप अकाउंट्स नहीं बनाने। अब सिर्फ ग्रुप अकाउंट बनाएगा बी, जिसमें जी और आर भी शामिल होंगे। तो हम ये कहेंगे देखें कि बी का 80% है जी में और जी का 70% है आर में। तो टेक्निकली क्या हुआ कि बी होल्डिंग, जी सब्सिडियरी और आर सब सब्सिडियरी। हमने पिछला क्वेश्चन किया था उसमें एसोसिएट की बात हुई थी, इस क्वेश्चन में क्या है कि हम सब सब्सिडियरी की बात कर रहे हैं। And again purchase, G purchase for cash consideration of 55, और उसमें भी उसने बता दिया कि प्री एक्विजिशन प्रॉफिट जो है वो 20 मिलियन का है। तो बेसिकली ये, ये चीज़ें ढूंढनी पड़ेंगी क्वेश्चन में सम टाइम। यहाँ मैंने बड़ी क्लियरली बता दी हुई हैं, लेकिन क्वेश्चन में सम टाइम ये होता है कि इनमें वर्कआउट करनी पड़ती है कि जी हमने परचेज करने से कितनी पे की है और कैसे कैसे पे की है, और ये भी देखना पड़ता है कि pre acquisition part of profit कितना है, क्योंकि ये दो चीज़ें बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं to find out the goodwill. Now we have to prepare again group accounts की फाइनेंशियल पोजीशन, और ये मुश्किल नहीं होगा प्रोवाइडेड कि आप ये दो चीज़ें समझ में आ गई हैं कि जी होल्डिंग क्या है, सब्सिडरी क्या है और सब सब्सिडरी क्या है। We will see the solution इंशाअल्लाह।